नमस्कार मैं दिव्या धरादर तीस खबरों में आपका स्वागत है चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अपतर के प्रमुख खबरों को जंतादल युनाइटेट के पूर्व राष्ट्य अध्यक्स और पूर्व केंद्रिय मंत्री सरद यादव का गुरुवाराद गुरुगराम के फोटेस अस्पताल में निधन हो गया यो 75 वर्ष के थे और काफी समय से गुर्दे की बिमारी से पीरित थे सास लेने में तकलीफ होने पर उन्हें अस्पताल में भर्दी कराये गया था शरद यादव के निधर की जानकारी उनकी बेटी सुभासनी यादव ने फेस्बुक पेज पर दी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी आज गंगा विलास क्रूज को वर्च्वली हरी जंडी दिखा कर रवाना करेंगे या क्रूज 51 दिनों में 3200 किलो मीटर की दूरी तै करेगा या कासी से अपनी यातरा की शुरुवात करते हुए पटना, कुलकाता, धांका और गंगा विलास क्रूज में कुल 18 कमरे हैंस के अलावा जीम, स्पा, सेंटर, लेक्चर, हाउस, लाइबरेरी और टेलिविजन की भी सुविधा होगी, क्रूज में 40 क्रू मेंबर भी मौजूद होंगे, हिंदूों के धार में ग्रंत रामचरित मानस पर विवादे टिपनी कर ये समय समय पर कई तरह की सुविधाय लेकर आती रहती है, इसके लिए लोगों को आधार समबंदित परिशान याद दूर करने में मदद मिलती है, UIDAI ने इंटरेक्टिव वॉइस डिस्पॉंस तकनीकी शुरुवात की है, जिसके जरिये ग्रहांकों को मुफ्त कॉल करने क की सुविधा मिलती है, इस हेल्प लाइन नंबर एक नौचार साथ पर ग्रहांक किसी भी राज्य से कॉल करके अपनी आधार संबंदित शिकायत दर्ज कर सकते हैं, विहार के मुख्य मंत्री नितीज कुमार ने एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कारेकरम से दूरी बनाई है, दुनिया के सबसे लंबे क्रूज गंगा विलास के उधगाटन समारों में विहार की ओर से नितीज कुमार के बजा डिप्टी सीम तेजस्वी यादब ने शिर्कत की, इसे राजनेटिक गलियारों में चर्चा का दौर्ट शुरू हो गया है, इससे पहले 40 घंटों के बाद समूचे उतर पश्चिमी भारत में भयंकर सीत लहर आने वाली है, इसकी वज़ा है पश्चिमी विच्छोप का सक्रिये होना, विच्छोप के सक्रिये होने की वज़ा से नियुंतम तापमान में बरहोतरी हो रही थी, लेकिन अब ये पश्चिमी अपनी दिशाब बदर रही है, सरद यादव ने अपने आखरी ट्वीट में सुप्रीम कोट के एक फैसले की जमकर सराहना की थी, दरहसल सुप्रीम कोट द्वारा यूपी निकाय चुनाव को लेकर इलाबाद हाई कोट के फैसले को पनट दिया गया था, सुप्रीम कोट न भी नहीं दिया गया, इस दोरान एक यादरी ने वीडियो बना लिया और फिर उसे सोचल मीडिया पर अप्लोड कर दिया, वीडियो में उसने आप बीती बताई, यादरी के वीडियो के आधार पर अब नागर विमानन महा निदेशाले ने दिल्ली हवाई अड़े पर उसे घटना को लेकर स्पाइस जेट से रिपोर्ट मांगी है, बिहार के तमाम नेताओं के साथ डिप्टी सीम तेजस्वी यादव ने भी सरद यादव को भाव बीनी स्रधांजली दी, इस दोरान तेजस्वी यादव मर्माहत नजर आए, तेजस्वी ने सरद यादव को याद करते हुए एक प्रसंग का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि सरद यादव से उनकी बात हुई थी, इसमें उन्होंने या कहा था कि समाजवादियों के सामने चुनौती है, तेजस्वी यादव ने सरद यादव को यादव करते हुए कहा कि कुछ दिल पहले उनसे बात हुई थ सब कुछ ठीक था यह कहते वे तेजस्वी यादब काफी भावुक न जना है केंद्र और राजी सरकारे अगले वित वर्स में बाजार से कुल 2.3 लाग करो रुपए अधिक का करज लेने का प्राभधान कर सकती है हालंकि केंद्रिय बजट में राज कोशिय घाटा अनुमान स से कम होकर सकल घरेल उत्पाद का 5.8 प्रतीसत रह सकता है एक रिपोर्ट में यह कहा गया है एकरा रेटिंग्स ने अनुमान जताया कि पुराने कर्ज को अधिक मात्रा में चुकता करने से केंद्र सरकार और राजी सरकारों की सकल बाजार उधारी भी बढ़ेगी केंद्रि हाई कोट ने इस मामले में दाखिल बिरासी आजकाओं का निप्टारा करते हुए गया आदेश जारी किया है अदालत के इस फैसले का फाइदा से यार पीएफ, बीएसेफ, सी आईएसेफ और आईटी बीपी समेट सभी केंद्रिय सुरक्षा बलों के कार्मिकों को मिलेगा Amazon के CEO Andy JC ने पुष्टी किये कि कमपनी में छटनी होगी, जेसी ने घोसना की कि 18,000 से अधिक कर्मचारी छटनी से प्रभावित होंगे, इनमें भारत के कई कर्मचारी सामिल है, पिछली रिपोर्ट्स से संकीत मिला था कि Amazon भारत में तकनीक, मानव संसादन और कुछ अन्य व आयोग ने गंभीर चिंता जताई है, आयोग ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट को बताया, चुनाव में होने वाले बेहिसाब खर्च को लेकर वह गंभी रूप से चंतित है, आयोग ने कहा कि हालांकि इस पर अंकुष लगाने के लिए उसके पास मजबूत तंत्र आयोग ने अदालत को यह भी बताया कि आयोग उमिद्वारों और आजनितिक दलों के अध्याधिक चुनाव खर्च को रोकने में काफी हद तक कामयाब भी रहा है, भारती अंत्रिक्ष अनुसंधान संगठन ने जोसी मट को लेकर चौकाने वाला खुलासा किया है, इस रो ने जोसी मट की सेटेलाइट तस्वीरे भी चारी की है, जिनके मुताबिक 27 जिसंबर से 8 जनवरी के बीच जोसी मट की जमीन 5.4 संटी मीटर नीचे चली गई है, इसी बीच अमिद्चान ने मौजूदा इस्तिती का जायजा लिया और बैठक में रहात और बचावकारे के इनर देश दिये, कॉंग्रिस ने सरकार की चीन इती की आलोचना करते हुए कहा कि 20 सैनिकों की सहादत के बाद चीन से आयात में जबर्दस्त बरहोतरी हुई है, और अब जो महौल है उसे देखते हुए चीन का मुकाबला सिर्फ छोटे कारोबारी ही कर सकते हैं, कॉंग्रि सरकार का नया डिजिटल इंडिया एक्ट बच्चों के लिए इंटरनेट को सुरक्षित बना सकता है, सरकार इसमें साइबर बुलिंग और किसी दूसरे की नीजी जानकारे इंटरनेट पर डालने को अपराद बनाने की तैयारी कर रही है, सरकार जल्दी इसका ड्राफ्ट पूरी तरह खत्म कर दिया है, हज यातरा के लिए विए पी कोटे की आरक्षित सीटों को खत्म कर दिया गया है, भारत के प्रधान मंत्री राष्ट पदी उपराष्ट पदी अल्प संख्यक मंत्री के साथ-साथ हज कमेटी को आवंटिट लगबग सभी विए पी कोटे की स सम flew to players के सत्यों द्वारा सराना की गई इस अमेरिकी कॉंगर्स के सदर्शिर रिच मैकोर्मिक ने ब्रस्पती वार को सधन में बताया कि भार्तिय अमेरिक कि कुल आबादी का एक प्रतीसत है, लेकिन वे करेब प्रतिशत करों की भुकतान करते हैं। उन्होंने कहा कि यह जातिय समुदाय समस्य का कारण नहीं बनता बलकी कानूनों का पालन करता है। संयुक्त रास्ट长 सांथी रक्षा मिसन में सेवा देने वाले भारतिया सांथी रक्षकों को संयुक्त रास्ट के प्रतिस्टित मेरल से सम्मानित किया गया। यह सम्मान उन्हें ड्यूटी के दोरान दिखाई गई अध्धमिय साहस के लिए दिया गया है। ऐसे में साथ बार्तिय धिम में पूरी तरह से बस गए इनना इदिकतर संख्या उन लोगों की वहाँ पर मज़धूरिया कंपनीयों में काम कर रहे हैं। पाकिस्तान के एलेक्ट्रोनिक मेडिया नियामक प्राधिकरर के कर्मचारियों ने चार केबल ओपरेटरों पर भारतिय चैनलों के साथ-साथ भारतिय कंटेंट प्रसालित करने के लिए छापे मारी की कराची स्टित मेजर्स साथ जहां केबल नेटवर्क मेजर्स कराची केबल सर्विसेज मेजर्स न्यू सैटिलाइट कम्यूनिकेशन और मेजर्स स्टार डिजिटल केबल नेटवर्क सामिल है केंद्र और राजे सरकारे रगातार किसानों को इनाधुनिक धाचोंग में खेती करने के लिए आर्थिक और तक्नीकी सहयोग प्रदान कर रहे हैं जिसे सफल उत्पादर में कोई भी दिक्कत ना है सरकार के लावा कई स्टार्टप भी आज पॉली हाउस, ग्रीन हाउस, लोड टेनल जैसे सुविधाएं किसान को प्रदान कर रहे हैं एगरी स्टार्टप खेती को विस्व प्रसिद अर्थ शौर्ड अबॉर्ड डिया गया है जिसे एको आसकर अबॉर्ड भी कहते हैं आपको बता दें कि अगरी कल्चर स्टार्टप खेती सिर्फ पांच एकर या उससे कम जमीन वाले किसानों को ही ग्रीन हाउस तखनीक मुहया करवाता है भारतिय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड 25 जनवरी को महिला IPL में भाग लेने वाली पांच फ्रेंचाईजी के नाम का एलान कर सकता है इन फ्रेंचाईजी की बोली सील बंद लिफाफे में जमा की गई है हालांकि बोर्ड से निविदा दस्ता वेजों में असपर्ष्ट किया गया था कि वह सबसे ज़्यादा कीमत वाली बोली को स्विकार करने के लिए बाद दे नहीं है बीसी सी आईजी ने पिछले सप्ता महिला IPL में सामिल होने वाली पांच फ्रेंच आईजी की स्वामित्व और संचालन के लिए बोलिया मंतरित करते हुए निविदा जारी की थी भाजे क्रिकेट टीम ने साल 2023 की सुरुवाद धमा के दार अंदाज में की है टीम इंडिया ने ने साल में स्री लंका से T20 सीरीज जीतने के बाद वंडे सीरीज पर भी कबजा कर लिया है भारत की स्री लंका के खिलाफ अपने घर में या लगातार दस भी वंडे सीरीज जीत है यानि टीम इंडिया लंका से कभी भी अपने घर में वन्डे सिरीज नहीं हारी है देश में आज भी कई वैपारी और चावल कमपनियां विप्टीत मानकों में नकली बासमती चावल बेच कर अपनी जेबे भर रही है ऐसी गैर कानून कते विदियों पर अब भारतिय खादे सनक्षा और मानक प्राधी करन यानि FSS AI ने लगाम कस दी है बता दें कि FSS AI ने पासमती चावल की क्वालिटी और स्टेंडर्ड के लिए खास नियम तै कर दिये हैं का पालन चावल कंपनियों को करना ही होगा यह नियम एक अगस 2023 से देश भर में लागू हो जाएंगे मुख्यन आएधिस दिवाई चंद्र चूर ने केंद्र सरकार को फटकार लगात हुए कहा कि अगर दिली में प्रशासन केंद्र के इसारों पर ही चलाया जाना है तो चुनी हुई सरकार होने का क्या मतलब है सीजे आई ने दिली सरकार और केंद्र के बीच एक विवार के सुनवाई के दौरान ये टिपनी की जिसकी अध्यक्सता वो खुद कर रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदियाज नीती आयोग में अर्थ सास्तियों के साथ कि इस बैटक के दौरान वित मंत्री निर्मला सीता रमन भी मौदूद रही पीम ने केंद्रिय बजट से पहले अर्थ सास्तियों से राय और सुझाव लेने के साथ-साथ भारती अर्थ व्यवस्ता की स्थिति और इसकी चुनोतियों का आंकलन किया पाकिस्तान में आर्थिक संकट के बीच परोसी मुल्क के लिए एक और बुरी खबर है पाकिस्तान के करीबी कहे जाने वाले मुरकों ने भारत के साथ राजनाइक संबंदों के साथ-साथ रक्षा सौधों को बरहावा देने का फैसला किया है उत्तरी अफरीका देश मुरकों की साही ससस्त्र सेना अब मेरी निंडिया ट्रकों का इस्तेमाल करेगी मुरकों ने भारत की कम्पनी टाटा द्वारा निर्मित बेरानवे 6 पईयों वाले सैन ने ट्रकों को खरीदने का फैस्टला किया है हमारे द्वारा पूछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था जिन्होंने हमें हमारे दुछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अब बस दो ते हैं आज की सवाल की ओर उस्से पहले दिवंगत नेता सरद यादव को भावपूर्ण स्रधान त्री तो आज का सवाल है आपकी नजर में सरद यादव की नेता के रूप में कैसी छवी थी? आप अपना जवाब हमें हमारे कमिन्ट सेक्षन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही धन्यवाद